हाई फ्रेंड्स मेरा नाम है संतन और आप देख रहें एस विए स्मार्टे की यूटूब चैनल आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि अगर आप वाटसप ग्रूप चलाते हैं या आप कोई वाटसप ग्रूप का एडमीन है तो आप मेंबर को कैसे आड कर सकते हैं कोई नए मेंबर को आप अपने वाटसप ग्रूप में कैसे आड कर सकते हैं या वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट जरूर करना चाहूंगा कि यदि आप नहीं तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लिजे और अल नोटिफिकेशन प्रेस्लेक्ट कर लिजे और मेरे टेलिग्राम चैनल जोईन कर लिजे लिंक आपको description में मिलेगा तो चलिए गाइज मैं आप सभी को दिखाता हूं कि कैसे group में member को add करना तो देखिए guys यहां पर मैं WhatsApp application open कर लेता हूं और open करने के बाद देखिए यह जो group उपर में दिख रहा है यह group का मैं member हूं मैं admin हूं तो इस group में मैं कोई नए member को add करके दिखाऊंगा तो देखिए इस पर click कर लिए click करने के बाद सबसे उपर आपको click कर लेना है group का name जहां पर लिखा हूगा है उस पर आपको click करना है click करने के बाद गाईजी यहां पर देख सकते हैं इस पर करका इंटरफेस आएगा और थोड़ा सा scroll करना है इस ट्रॉल करने के बाद आपको add participants का option आपको दीखेगा इस पर आपको click कर लेना है click करने के बाद देखिए यहां पर जितना भी यहां पर आपके contact में number save होगा उस सारा दीख जागा यहां पर आप जिनको भी यहां से add करना चाहते हैं add कर सकते हैं आसानी से तो देखिए यहां पर मैं इस contact को add करना चाहूँगा तो इस पर click करना है इस पर click करने के बाद देखिए उपर में आ गया यह contact उसके बाद नीचे में आपको tick mark का option दीखेगा green color में इस पर आपको click करना है tick mark पर click करने के बाद देख सकते हैं यह जो member मैंने add किया वो add हो गया successfully तो देख सकते हैं आपर screen पर सबसे नीचे जो add किया वो यहां पर add हो गया गाज इस परकार से आप अपने whatsapp ग्रूप में किसी नए member को add कर सकते हैं गाज अगर आपको यह वीडियो पसंद आ तो वीडियो को like कर दीजिए और family friends के साथ share कीजिए और channel पर नए है तो channel को subscribe करके bell icon press कीजिए thank you